अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। आज वो धूप दिख रही, लंच का टाइम भी हो गया, ये लोगों को बुला लेंगे। क्या कर रहे की, क्या कर रहे हैं आप दोनों यहाँ पे?
अरे कुछ भी नहीं होता, उन खेल लेती है, मैं अर्तुरुल देखता हूँ। ये एक एपिसोड देखता और एक एपिसोड देखने को दिल करता है।
मेरे बिना ही देख ले रहे फोन में।
हाँ, इंग्लिश सबटाइटल्स के कौन देखेगी मालूम हम ना, कौन देखते हैं कि इंग्लिश सबटाइटल्स के।
<laughs> हाँ, लेकिन उर्दू में देखने का मज़ा अलग है ना।
नहीं नहीं चलो ठीक है। क्या हुआ, कहीं को ऐसा है?
लंच हो गया रेडी, इसलिए बुलाने के लिए आई।
हाँ बस ये एपिसोड खत्म होने पे है, ओनली 5 मिनट्स बच को है, ये खत्म होते जा जाते हैं हम लोग।
गरम है खाना, अब आ जाओ ना, पॉज करके आ जाओ, बाद में देख लो।
ठीक है चलो आयत, let's go, come let's go आयत, खाना खा खाएंगे।
आ जाओ। ये है आपका खाना रेडी, आयत का निकाल दी मैं।
हाँ ला लिया, जज़ाकल्लाह खैर।
हाँ चलो स्पून लेके आ जाओ मैं।
अरे जरूरत नहीं, अर्तुरुल देखते नहीं है उन्होंने कब खाने बैठे ना, क्या करते अपने खुद के स्पून निकालते। चलो आयत निकालो आयत, तुम भी अपना स्पून। चलो खाएंगे।
ओ <laughs>
हाँ बिस्मिल्लाह। जबरदस्त है, good job. Assalamu alaikum everyone. I know you guys want to watch the vlog, but before that I would request you to please watch it till the end, because if you guys watch it till the end, then our click-through rate increases, our video watch time also increases. What would then happen is YouTube would start suggesting our videos to others as well, which would help us to reach a lot more people and possibly potential subscribers. Our goal really is to achieve 1,000 subscribers in next 4 months, and this is not possible without your support. So we do need your support. Please watch it, please share it among your family and friends, and please do subscribe if you guys have not done it already. Please leave a like if you like the videos. And for now, that's it. Let's get into the vlog.
कल फ्रेंड्स आने वाले हैं, बिरयानी बनाने का प्रोग्राम है हमारा। थोड़ा प्याज तल के रख लेंगे। अरे इसमें आलू है ना, प्याज ख़त्म हो गया। अभी इन लोग को कैसा पटाना कि देखना, जल्दी पड़ गए तो अच्छा है। इंडियन स्टोर जाने का है। क्या कर रहे कि ये लोग, आप क्या कर रहे हैं आप लोग?
क्या अभी नहीं, नेक्स्ट एपिसोड देखते हैं क्या हुआ।
थोड़ा इंडियन स्टोर जाना है,
अम्मा धूप देखो कैसी है, अब नहीं होता अम्मा, इंडियन स्टोर अब बाद में देख लेंगे उसको भी।
प्याज एक ही लाने का है, थोड़ा जाओ ना प्लीज़।
अरे नहीं होता, तुम जिरगा बुलाओ, जिरगा डिसाइड करता जाना कि नहीं जाना की।
फिर कल बिरयानी बनाना है, झिरगे को बुलाएंगे।
अम्मा कल की बिरयानी कैंसिल हो गई जैसी दिखती है, अब क्या कि एक बोलना। अरे मजाक था वो, नहीं आया जोक था वो। चलो अब हमें कैसा भी पार्क को जाना चाहिए, आयत भी मैं भी ले लगाते, क्या लाना है बोलो?
प्याज एक ही लाने का है, और हुआ तो एक कट्टा कोथिमीर भी ला लो।
हाँ ला लेंगे, चलो आयत। हाँ ला लेंगे, हम लोग लालते पार्क को जाकर आते आते लालते, तुम बिरयानी बना लो आराम से कल के लिए, फ्रेंड्स आने वाले हैं।
अच्छा चलो अच्छा है। <laughs>
Baby shark, okay.
अच्छा हुआ ये लोग मान गए ग्रॉसरी लाने के लिए। आज बहुत धूप है, 90 डिग्रीज है, तो एक काम करेंगे, वो लोग आए तक हम लोग ये sharbat बना के रखेंगे। अब मैं यहाँ पे एक टर्किश डिलाइट sharbat बनाने वाली हूँ। इसका नाम ottomansharbat बोलते हैं। उसके लिए हम लोगों को नहीं ये cherries होना है। यहाँ पे मैं 500 ग्राम्स ऑफ cherries Lee, cut करके रख ली। इसमें सीड्स रहते ना सारे में, तो सीड्स निकाल के कट करके 500 ग्राम्स मेजर करके रख ली। और यहाँ पे plums ली मैं, plums 5 काउंट के ली, और थोड़े अंगूर ले ली। ये भी रेड वाले अंगूर ले ली, सीडलेस है ये वाले। और हम लोगों को 2 स्पाइसेस होना रहता, 2 लौंग और एक दालचीनी ली, और शक्कर लेना रहता 3/4 कप शक्कर पाउडर है मेरे पास, तो 3/4 कप ली मैं यहाँ पे। तो चलो अब sharbat का शुरुआत कर लेंगे हम लोग। sharbat बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक बड़ा पॉट ले ली। अब इसमें थोड़ा पानी डाल ली, पहले गरम हो रहा ना, तो उसके बाद फ्रूट सब एक साथ डाल देना है। डाल दे के अब इसमें पानी भर लेना है, जब तक वो डिप नहीं हो जाते फ्रूट सब, उतना पानी लेना है। जो भी पॉट लेते हैं अकॉर्डिंगली हम लोग पानी जितना होना उतना डाल ले सकते हैं। अब आधे घंटे तक ये अच्छा बॉईल होना है। हो गया, मैं हाफ पॉट भर ली। आधे घंटे तक अब इसको मीडियम हाई फ्लेम पे छोड़ देना है। 5 मिनट्स हो रहे हैं, मैं ऑन करके स्टव, और प्लम का स्किन जैसे दिख रहा, लाइट से थोड़ा पील हुए जैसा दिख रहा।
ये स्किन पूरा थोड़ा पील हो जा रहा प्लम का। ऐसा हाफ एन आवर छोड़ दिया तो उसका पूरा रस निकल जाता पानी में। अब ये बॉईल होना स्टार्ट हो गया। अब ये स्टेज में हम लोग जो सिनेमन और Cloves लिए ना वो डाल देना है पानी में। अब कंटिन्यूअस और 20 मिनट होना है बॉईल। हो गए 30 मिनट्स, ऐसा अच्छा बॉईल हो गया और कलर भी निकल गया मैक्सिमम। अब इसको हम लोग छान लेना रहता, थोड़ा ठंडा हुआ तो छान लेंगे हम लोग। अब मैं ऑफ कर दे रही फ्लेम। हम लोग अब इसको एक 20 मिनट्स ऐसे ही छोड़ देंगे और थोड़ा बॉईल हो रहा ना, थोड़ा बहुत ठंडा हो गया तो उसके बाद पूरा छान लेना रहता। ये अब थोड़ा बहुत ठंडा हो गया, बॉइलिंग रुक गया इसका। मैं फ्लेम ऑफ करके एक आधा घंटा हो रहा, आधा घंटा ऐसे ही स्टोव के ऊपर छोड़ दी मैं। अब इसको हम लोग छान लेंगे। यहाँ पे मैं दूसरा पॉट ली बाजू में, तो ये पॉट में ऐसा एक मेश रख ली, इसमें छान लेंगे। अब एक स्पून से इसको थोड़ा ऐसा दबा लेंगे, इसमें भी जो रस बच के है वो निकलता थोड़ा अच्छे से। ये पूरा छान ली मैं नेट में, इसका पूरा रस निकल गया नीचे अच्छे से। अब यही पॉट मैं फिर से ऑन कर रही, फ्लेम मीडियम पे रख ली। अब हम लोग जो 3/4 कप शुगर लिए वो ऐड कर ले रही। अब हम लोग एक बॉईल आते ही फ्लेम ऑफ कर देना रहता। अब बॉईल का वेट कर रही। अब मैं फ्लेम बंद कर दी, ये शुगर पूरा मेल्ट हो गया, लाइट से गर्म हुआ ये तो मैं बंद कर दी फ्लेम, तो शुगर मेल्ट हो गया हमारा। अब नेक्स्ट मैं फिर से अलग पॉट में इसको छान ले रही।
इसमें पानी और ऐड करना है तो ये स्टेज पे हम लोग ऐड कर ले सकते हैं अकॉर्डिंग टू our flavour. मैं अब भी टेस्ट करती है, अगर ठीक है लगा तो मैं पानी ऐड नहीं करती, नहीं तो पानी ऐड कर लेती थोड़ा। मुझे फ्लेवर तो अच्छा लग रहा तो मैं पानी ऐड नहीं कर रही। अब इसको हम लोग रूम टेम्परेचर आने तक ऐसे ही छोड़ देना है। उसके बाद रेफ्रिजरेटर में रखना है ये ठंडा हुए तक। अच्छा ठंडा है तो अच्छा summerdrink के जैसा रहता। और जब तक ये लोग वापस आते हैं तब सर्विंग के लिए हम लोग एक आइस क्यूब या दो आइस क्यूब डाल के निकाल लेंगे, चिल सर्व कर ले सकते।
Come on Ayat, good job.
चलो ये लोग आ गए कहते, हम लोग हमारा शरबत सर्व कर लेंगे। इन लोगों को धूप में ठंडा ठंडा अच्छा रहता, निकाल लेंगे। अब एक आइस क्यूब भी डाल लेंगे, आयत को बहुत पसंद है।
अम्मा क्या खेली आयत, इधर ही से तुम्हें क्या खेली, जबरदस्त खेली आज इन पार्क में।
हाँ वो दिख रहा।
हाँ बहुत धूप है जी।
आ जाओ, मैं आप लोगों के लिए ठंडा शरबत बनाई आज।
अच्छा ये शरबत क्या वैरायटी दिखता है, क्या है शरबत? मैं क्या है
ये ottomansharbat बोलते इसको जी।
ottomansharbat बोलते हैं, ये ertugrul sharbat है क्या?
<laughs> अरे अच्छा नाम दे दिया आप,
कम जरा टेस्ट करो आयत। अच्छा है आयत, मैं भी टेस्ट करते रहूँ। अरे जबरदस्त है जी ये।
अच्छा है।
हाँ बच्चों को डेफिनेटली उन्हें पसंद आता है। उसका नॉर्मल जूस जैसा नहीं है, थोड़ा बहुत ही डिफरेंट है ये।
हाँ हेल्थी भी है। और ये उसमें
हाँ आइस क्यूब भी है, हाँ आइस क्यूब भी है। आइस क्यूब से बेटे वो
इतने को गैस का काम क्या हुआ, प्याज किधर है?
क्या काम।
लाना भूल गए हम लोग,
वैसा कैसा भूल जाते, गए सो ही प्याज लाने।
भूल गए। लेकिन आप लोग हाँ सब्सक्राइब करना नहीं भूलो, प्लीज शेयर करो, लाइक करो और कमेंट करो वीडियो को, और सब्सक्राइब करो अगर आप लोग पहले बार आए हैं चैनल पे तो। Until next episode of the little taster, हम सब की तरफ से आयत, it's Allah Hafiz.
Allah Hafiz.